चाय की एक टपरी पर कुछ लोग चाय पी रहे थे। तभी तीन गोलियाँ सुभाष को भी आकर लगी। सुभाष कराह कर वहीं ढेर हो गया। सुभाष शहर के एक बड़े व्यापारी नरेंद्र का बेटा था। नरेंद्र को भी इसकी सूचना दी गई। नरेंद्र ने अपने छोटे बेटे रमेश को बुलाया।
<laughs> रमेश, रमेश, क्या हुआ पापा? तेरे बड़े भाई को किसी ने गोली मार दी और अब वो हमारे बीच नहीं है। <laughs> पापा, हमको पुलिस के पास जाना चाहिए। <laughs> नहीं, असली कातिल कौन है हमें इसका पता खुद ही लगाना होगा।
नरेंद्र के घर में मातम छा गया और सभी लोग जोर जोर से रोने लगे। सुभाष का अंतिम संस्कार भी हो गया। कुछ दिनों बाद नरेंद्र का घनिष्ठ मित्र कालिया भी उससे मिलने आया।
<laughs> क्या लगता है नरेंद्र, तेरे बेटे की मौत में किसका हाथ है? मेरा शक तो उसी की ओर है। क्या वो इतने सालों बाद वापस आएगी? बदले की आग मुर्दे को भी उखाड़ कर खड़ा कर देती है, ये तो फिर भी। बस बस, अब और नाम नहीं लो उसका, नहीं तो हार्ट अटैक से ही मर जाऊंगा। तुम कब से इतने डरपोक हो गए कालिया? वो बहुत डेंजरस है।
तभी वहां नरेंद्र की पोती श्रेया भी आ गई। क्या हुआ दादाजी, कौन है इतना खतरनाक?
तुमसे कितनी बार कहा है श्रेया कि जब बड़े बात कर रहे हो तो बीच में मत बोला करो, लेकिन तुमको बीच में ही बोलना होता है।
ठीक है दादाजी, गलती हो गई, अभी मैं कॉलेज जा रही हूँ।
नहीं, कहीं नहीं जाना। आज से तुम अपनी चाची के साथ रहोगी। सुभाष के जाने के बाद बेचारी कांति की क्या हालत हो गई है। अरे तो इसको कॉलेज जाने से रोकने की क्या जरूरत है? तुम जानते नहीं हो कालिया कि बाहर हमारे कितने दुश्मन हैं, इसीलिए श्रेया का अब घर में रहना ही ठीक है। और कांति अब टूट चुकी है, काम में उसकी मदद करेगी तो अच्छा रहेगा। नरेंद्र, क्यों इस बिन मां की बच्ची पर जुल्म करते हो? <laughs> सही खेल रहे हो गुरु। श्रेया जाओ बेटा, अब अंदर जाओ और आज से बाहर आना और जाना बंद।
अपने दादा की आज्ञा मानकर श्रेया वहां से चली गई।
वैसे कितनी मनहूस रात थी वो जिस दिन श्रेया ने अपनी माँ को खोया था। <sighs> हाँ, और अपनी अंतिम सांस तक उसने श्रेया की ही फिक्र की, लेकिन वक्त के आगे क्या ही किया जा सकता है। उस दिन रात का वो सीन आज भी मेरी आंखों के आगे नाचता है जब माधुरी कह रही थी।
श्रेया की मां माधुरी की दोनों आंखों में गोली और पेट में चाकू लगा था। वो दर्द से तड़प रही थी। हे भोलेनाथ, मेरी बेटी का ख्याल रखना, अभी वो दूध पीती बच्ची है, कैसे रहेगी वो?
इतना कहते ही माधुरी ने दम तोड़ दिया और वो इस दुनिया से हमेशा के लिए विदा हो गई। दोनों माधुरी को याद कर रहे थे कि तभी कालिया के फोन पर एक फोन आया और कालिया मुंह लटकाकर बैठ गया।
क्या हुआ? किसका फोन था? हमारे दोस्त बब्बू की भी किसी ने तीन गोली मारकर हत्या कर दी है।
दोनों चिंता में सिर पकड़कर बैठ गए। कांति ने श्रेया को काम पर लगाया हुआ था। वो उससे पूरे घर की सफाई करवा रही थी। चाची, मुझे अब पढ़ना है, मैं अब और काम नहीं कर सकती हूँ।
अच्छा, मैम साहब को अब पढ़ना है। चुपचाप काम कर ले वरना सारी किताबें फाड़ कर फेंक दूंगी।
काश मेरी माँ इस दुनिया में होती तो मुझे इतनी तकलीफ नहीं होती।
हाँ हाँ, तो मेरे गले क्यों पड़ रही है? जा तू भी चली जा अपनी माँ के पास। अगर यहाँ रहेगी तो हमारी सुननी पड़ेगी।
श्रेया चुपचाप काम में लग गई और रो रो कर अपनी माँ को पुकारने लगी। <laughs> माँ, माँ, मुझे छोड़कर कहाँ चली गई हो? क्यों गई तुम? देखो तुम्हारे बिना अब मैं कितनी दुखी हूँ। मुझे भी अपने पास बुला लो माँ, मुझे नहीं रहना इन गंदे लोगों के पास। श्रेया खूब रोई, लेकिन उसकी माँ मर चुकी है और कभी वापस नहीं आएगी, ये बात वो भी जानती थी, इसीलिए वो सब कुछ चुपचाप सहने लगी। एक दिन श्रेया ने चुपचाप घर से भाग जाने की प्लानिंग की। मैं ऐसा करती हूँ कि यहाँ से चुपचाप भाग जाती हूँ। मैं तंग आ चुकी हूँ इस घर में, अब यहाँ मैं एक मिनट भी नहीं रहूंगी। श्रेया घर से भाग जाने की तैयारी कर रही थी और पीछे से उसे कांति देख रही थी।
अच्छा, तो अब ये यहाँ से भाग जाना चाहती है। चल कांति, अब इसकी ये इच्छा भी पूरी की जाए।
कांति खुश होकर श्रेया के पास गई। श्रेया एक बैग में सामान रख रही थी। वो कांति को देखकर डर गई।
क्या हुआ मेरी प्यारी बच्ची को, इतना डर क्यों गई हो?
चाची, चाची वो।
क्या वो वो खुलकर बोलो कि तुम घर से भाग रही हो।
नहीं, मैं घर से नहीं भाग रही हूँ।
अच्छा, तो फिर शायद मैं भाग रही हूँ, तभी ये बैग तुमने मेरे लिए लगाया है।
चाची जी, मैं तो बस दोस्तों के साथ घूमने जाना चाहती थी।
ठीक है जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी, लेकिन दादाजी से क्या कहोगी?
ये तो मैंने सोचा ही नहीं।
चलो वो सब मैं संभाल लूंगी, तुम आज रात को पीछे वाले रास्ते से चली जाना।
रात को?
तो दिन में कैसे जा पाएगी?
रात में किसके पास जाऊंगी? ठीक है, रात में ही यहाँ से निकलते हैं, वैसे भी कौन सा यहाँ वापस आना है।
मैं तो खुद कब से तुझे यहाँ से भेजना चाहती थी, अब तू दोबारा इस घर में नहीं आएगी। रात में दोस्त तो क्या, कोई बचाने वाला भी नहीं मिलेगा। ठीक है श्रेया, मैं अब चलती हूँ, तुम रात को ध्यान से निकल जाना और दोस्तों के साथ खूब घूमना।
कांति खुश होकर वहां से चली गई और आगे की योजना बनाने लगी।
आज चाची को क्या हो गया? अचानक से इतना बदलाव? वैसे सही है, आज तो उन्होंने मेरे हित में बात की। अगर ये रोजाना ही मुझे इतने प्यार से रखती तो मैं यहाँ से क्यों भागती? चाची का प्यार देखकर श्रेया ने ना जाने का मन बना लिया और कपड़े अलमारी में रखकर सो गई। रात को कांति श्रेया के कमरे में उसे देखने आई।
अब श्रेया यहाँ से भाग चुकी होगी और अब मैं उसके कमरे में जाकर शोर मचाऊंगी कि वो यहाँ नहीं है, फिर आएगा मजा।
कांति कमरे में गई, लेकिन श्रेया को बेड पर सोता देख उसको बहुत गुस्सा आया।
अच्छा तो आराम से यहाँ सोई है।
श्रेया भी हड़बड़ाकर उठ गई। क्या हुआ?
तू तो जाने वाली थी ना, फिर क्या हुआ?
वो मेरा मन नहीं किया।
अच्छा तो तू अकेले यहाँ से भाग जाना चाहती थी, मैंने देख लिया तो अब मना कर रही है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
ठीक है, अपना ध्यान रखना, अब मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। आज इस लड़की ने सारा प्लान खराब कर दिया। पहले तो वो बॉक्स इसकी माँ की वजह से नहीं मिला और अब इसकी वजह से मुझे नहीं मिल पा रहा है, लेकिन मैं वो बॉक्स लेकर ही छोड़ूंगी।
कांति गुस्से में वहां से चली गई। श्रेया दोबारा सो गई। तभी वहां कुछ बदमाश आए और श्रेया को क्लोरोफॉर्म सुंघाकर उसको किडनैप करके पीछे वाले गेट से चले गए। थोड़ी देर बाद कांति ने भी घर में शोर मचा दिया कि श्रेया घर से भाग गई है।
श्रेया, अरे श्रेया भाग गई, श्रेया घर से भाग गई।
आवाज सुनकर रमेश और नरेंद्र भी बाहर आए।
हैं? क्या हुआ जो तुम इतना शोर कर रही हो?
आपकी लाडली पोती श्रेया घर से भाग गई है।
क्या? अच्छा होता अगर ये भी अपनी माँ के साथ ही मर जाती तो।
मेरी तो सुनती ही नहीं थी, तुमने इतने सर पर जो बैठाया हुआ था।
रमेश, हमारी बंदूक निकालो, अभी उसको ढूंढने चल रहे हैं। पापा अभी बहुत रात हो गई है, उसे सुबह देख लेंगे या सुबह तक खुद ही आ जाएगी। तुझे इस बात का अंदाजा भी है कि तू क्या कह रहा है? तू बैठ यहाँ, मैं खुद जा रहा हूँ ढूंढने।
नरेंद्र के साथ रमेश भी उसको ढूंढने चला गया। कांति आज बहुत खुश थी, लेकिन दूसरी तरफ वो बदमाश श्रेया को गाड़ी में लेकर जा रहे थे। उन्होंने जंगल में जाकर गाड़ी रोक ली और श्रेया को जिंदा दबाने के लिए एक गड्ढा खोदने लगे। श्रेया को होश आ गया और उसने खतरे को भांपते हुए वहां से भागने की कोशिश की।
ओए पकड़, वो भाग रही है।
श्रेया ने खूब तेज भागने की कोशिश की, लेकिन वो उन लोगों से तेज नहीं भाग सकती थी। इसीलिए वो बदमाश श्रेया को पकड़कर ले आए और गड्ढे में लिटाने लगे।
कौन हो तुम? क्यों लाए हो मुझे यहाँ?
देख लड़की, ज्यादा दिमाग मत चला, हमें अभी और भी काम करने हैं। हम जितना ऑर्डर मिला है हम कर रहे हैं।
लेकिन मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा?
हमारी पर्सनल दुश्मनी किसी से नहीं है, हम सिर्फ पैसे के लिए काम करते हैं।
मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो।
क्यों टाइम खोटी कर रहे हो, जल्दी से दबाओ इसको।
उन लोगों ने श्रेया को गड्ढे में डालकर ऊपर से मिट्टी डालनी शुरू कर दी। श्रेया बचाओ बचाओ की आवाज लगा रही थी। वो श्रेया के मुंह पर मिट्टी डालने ही वाले थे कि तभी वहां नकाब पहने एक महिला हाथ में तलवार लेकर आई। मैं कहती हूँ यहाँ से चुपचाप चले जाओ, नहीं तो अच्छा नहीं होगा।
<laughs>
उस महिला ने तलवार से हमला कर दिया। वो जैसे तैसे वहां से जान बचाकर भागे। उसने श्रेया को बाहर निकाला। आप कौन हो? मुझे आपका चेहरा देखना है और इतनी रात को आप इस जंगल में क्या कर रही हो? आपने मेरी मदद क्यों की? उस महिला ने अपने चेहरे से नकाब उतारा। उसका चेहरा देखकर श्रेया के होश उड़ गए। आप मुझे पहचान लिया? मैंने आपको कहीं देखा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आपको जानती हूँ। हाँ, हमारा ही शायद कोई रिश्ता है। हम्म, याद नहीं आ रहा कि कहाँ देखा है। कोई बात नहीं, छोड़ो, देखा होगा इधर उधर। आप कौन हो और इतनी रात को यहाँ जंगल में क्या कर रही हो? जंगल ही मेरा घर है और मैं तो तुम्हारी चीख सुनकर यहाँ आई हूँ। इतने डरावने जंगल में कोई कैसे रह सकता है? मुझे किसी से डर नहीं लगता। अच्छा तुम बताओ, अब घर कैसे जाओगी? घर? हाँ, क्या हुआ, घर नहीं जाना है क्या? मैं उस घर से भागने वाली थी, लेकिन फिर मैं सो गई और इन बदमाशों ने मुझे उठा लिया। तुम इन लोगों को जानती हो? नहीं नहीं, मैं नहीं जानती इन्हें, ये तो पैसे लेकर मुझे मारने आए थे। उस महिला ने थोड़ा सोचा और वो घबरा कर बोली, अच्छा तो मुझे अब सब समझ आ गया है। तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मेरा नाम माधवी है। तुम ये सब छोड़ो और मेरे साथ घर चलो, रात ज्यादा हो गई है। श्रेया माधवी के साथ घर चली गई। माधवी का घर लकड़ी से बना हुआ था। माधवी ने श्रेया को खाना दिया। माधवी का ये प्यार देखकर श्रेया की आंखों में आंसू आ गए और उसने अपने ऊपर हुए सभी अत्याचार माधवी को बता दिए। माधवी की आंखों में खून उतर आया। क्या हुआ आपको? कुछ नहीं श्रेया, अभी तुम सो जाओ, सुबह बात करते हैं। श्रेया, लेकिन मैंने तो आपको अपना नाम बताया ही नहीं, फिर आपको कैसे पता है? ओहो श्रेया, तुम भी कितनी भुलक्कड़ हो। तुमने ही तो बताया था मुझे अपना नाम, वरना मुझे कैसे पता चलता? हाँ। श्रेया बिल्कुल निश्चिंत होकर सो गई, लेकिन माधवी की आंखों में नींद नहीं थी।
बहुत बुरा हुआ है श्रेया के साथ, मैं छोड़ूंगी नहीं इन लोगों को, लेकिन अभी रात में श्रेया को अकेले छोड़ना ठीक नहीं होगा। मन में बदले की भावना लिए माधवी भी सो गई। अगली सुबह श्रेया की आंख खुली तो उसने देखा कि माधवी खाने के लिए कुछ बना रही है। ये सारी चीजें आप कहाँ से ले आई? जब तुम सो रही थी तो मैं मार्केट गई थी। अच्छा, अब तुम जल्दी से खाना खा लो, फिर बाहर घूमने चलेंगे। कितनी अच्छी है ना माधवी, अगर मेरी माँ जिंदा होती तो शायद वो माधवी के जैसे ही होती, लेकिन न जाने ये अकेली क्यों रहती है। श्रेया बिना कोई सवाल किए खाना खाकर माधवी के साथ चली गई। वो दोनों जंगल के रास्ते में चले जा रहे थे। तभी श्रेया को फलों के कुछ पेड़ दिखाई दिए। उसने माधवी को बताया। माधवी तुरंत वो लेने चली गई। श्रेया सड़क पर ही खड़ी थी। तभी वहां एक गाड़ी आकर रुकी। कहीं ये कल वाले बदमाश तो नहीं आ गए? श्रेया ने पीछे मुड़कर देखा तो उसके पापा और दादा खड़े थे। साथ में नरेंद्र का दोस्त कालिया भी था। दादाजी, पापा, आप आ गए। मैं जानती थी आप मुझे ढूंढते हुए आ जाओगे।
तुझे तेरी मौत ढूंढते हुए आई है, मैं तुझे अभी मार दूंगा।
श्रेया ये सुनकर बहुत डर गई। अच्छा, तो कल आपने ही मुझे किडनैप कराया था और अब जब मैं बच गई हूँ तो दोबारा मारने आए हो।
घर से खुद भागो और फिर इल्जाम भी मुझ पर लगाओ।
श्रेया के पापा ने कुछ नहीं कहा, वो चुपचाप खड़े थे। नरेंद्र ने गुस्से में बंदूक श्रेया पर तान दी और जैसे ही नरेंद्र ने बटन दबाने की कोशिश की, उससे पहले ही पीछे से नरेंद्र को एक गोली आकर लगी। सभी ने पीछे देखा तो वहां माधवी हाथ में बंदूक लिए खड़ी थी।
माधुरी, ये कैसे हो सकता है? आह!
कालिया और रमेश आश्चर्य में पड़ गए क्योंकि सामने खड़ी माधवी ही माधुरी थी।
माधुरी, माधुरी?
क्यों आश्चर्य हो रहा है ना कि मैं अब तक जिंदा कैसे हूँ?
दे, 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 देखो, आ, मेरी कोई गलती नहीं थी, वो तो नरेंद्र का ही आइडिया था।
माधुरी ने एक गोली कालिया को भी मार दी। तुम किसको माधुरी माधुरी कह रहे हो? ये माधवी है, इन्होंने ही रात को मुझे बचाया और अभी भी मुझे बचाया। रमेश फूट फूट कर रोने लगा। क्या हुआ पापा, आप रो क्यों रहे हो?
<laughs> श्रेया, ये माधवी नहीं, तुम्हारी माँ माधुरी है।
माँ? मेरी माँ?
<laughs> हाँ।
लेकिन माँ तो। हाँ श्रेया, मुझे मार दिया था, लेकिन मैं जिंदा बच गई, लेकिन तुम्हारे सामने कभी नहीं आई। <laughs> मुझे कितनी परेशानी हुई उस घर में, ये देखते हुए भी आप क्यों नहीं आई? इतने दिन मैंने कितने दुख में काटे हैं, मैं तुमसे अब कभी बात नहीं करूंगी। श्रेया गुस्से में मुंह दूसरी तरफ करके खड़ी हो गई। मैं तुम्हारे सामने नहीं आ सकती थी क्योंकि मैं एक नागिन हूँ। माधुरी के इतना कहते ही वहां एक तूफान आ गया। बहुत तेज हवाएं चलने लगी, जिसके कारण धूल से एक दूसरे का चेहरा देखना भी मुश्किल था। मैं एक नागिन हूँ की आवाज पूरे आकाश में गूंज रही थी। श्रेया के लिए इस बात पर विश्वास करना आसान नहीं था। माँ? हाँ, तुमने बिल्कुल सही सुना, मैं एक नागिन हूँ।
मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। ठीक है, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगी, लेकिन मुझसे दूर मत होना बेटा। जब मेरी और रमेश की शादी हुई, रमेश और माधुरी दोनों जंगल में नदी के किनारे बैठे थे।
माधुरी, हम शादी कब कर रहे हैं?
रमेश, ये शादी नहीं हो सकती।
क्यों नहीं हो सकती?
मैं तुमको कुछ बताना चाहती हूँ।
मैं कुछ नहीं जानता, मुझे तुमसे अभी शादी करनी है।
ये बात बताना बहुत जरूरी है।
मैंने कह दिया ना कि मुझे अब कुछ नहीं सुनना। अगर तुमने ज्यादा किया तो मैं यहीं मर जाऊंगा। ठीक है, अब मंदिर चलो और शादी करो।
जंगल में ही एक शिवजी का मंदिर था जहां माधुरी रहती थी। वहीं जाकर दोनों की शादी हो गई। लेकिन माँ, आप पापा से कहाँ मिली? मुझे एक पापी ने नागमणि के लालच में गोली मारकर कुएं में फेंक दिया था और पापी सुभाष था। मैं मानव रूप में थी। फिर रमेश ने मेरी जान बचाई। फिर हम रोज मिलने लगे। क्या सभी पहले से जानते थे कि आप नागिन हो? नरेंद्र, सुभाष और कालिया जानते थे, क्योंकि वो मुझसे नागमणि लेना चाहते थे। मैं अपना सच रमेश को बताना चाहती थी, लेकिन मुझे मौका नहीं मिला और फिर बहुत देर हो गई। जब हम शादी करके घर पहुंचे, कालिया, सुभाष, नरेंद्र सामने ही बैठे थे। वो रमेश और माधुरी को शादी के जोड़े में देखकर चौंक कर खड़े हो गए।
तूने एक नागिन से शादी कर ली। पापा आपकी बहू है, इसकी इज्जत कीजिए। ये नागिन है।
माधुरी ने भी रमेश को अपना सच बता दिया।
तुम जो भी हो माधुरी, मुझे फर्क नहीं पड़ता है। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इसलिए हम साथ ही रहेंगे।
माँ, फिर आपको किसने मारा? एक दिन जब घर पर कोई नहीं था और तू भी छोटी थी, तो बाहर से कालिया, सुभाष और नरेंद्र आए। इन तीनों ने मुझे, तुम सब मेरे कमरे में क्या कर रहे हो?
देख नागिन, तेरे प्यार में मेरा बेटा अंधा है, मैं नहीं हूं। इसीलिए चुपचाप वो नागमणि मुझे दे दे, वरना अंजाम बुरा होगा।
मेरे पास नागमणि नहीं है, मैं सच कह रही हूँ।
अच्छा, तो ये ऐसे नहीं मानेगी। इसको सबक सिखाना ही पड़ेगा।
कालिया और सुभाष ने माधुरी के हाथ पकड़े और नरेंद्र ने उसे तीन गोलियां मार दी और उसे घर से उठाकर जंगल में फेंक आए। माँ, फिर आप जिंदा? क्योंकि भगवान को शायद तुझे अनाथ बनाना मंजूर नहीं था। जब उन लोगों ने मुझे मारकर जंगल में फेंका तो वहां नाग देवी ने मुझे जीवित किया और फिर मैंने वो मणि उन्हें लौटा दी। तब से मैं इन जंगलों में तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। लेकिन माँ, तुम इतने दिनों से क्यों नहीं आई मेरे पास? मैं शिव मंदिर में शिवजी की तपस्या कर रही थी और शिवजी ने मुझे नागिन रूप से मुक्त कर दिया है, इसलिए सबसे पहले मैंने बदला लिया। श्रेया ने अपनी माँ को गले लगा लिया। माँ, मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाना।
मुझे माफ कर दो माधुरी, मैं तुम्हारी रक्षा नहीं कर सका।
अब से हम तीनों अलग शहर में जाकर रहेंगे और साधारण मानव की तरह जीवन बिताएंगे। तीनों ने एक दूसरे को गले लगाया और वहां से अपना नया घर बसाने एक नए शहर चले गए। Thanks for watching. ऐसी इंटरेस्टिंग STORY देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी STORY आपसे मिस ना हो जाए।